अब भीया जरना कहा है खरसूरा का किछा से रास्ता है नारा से उट पार्ट जाएगा बाइक चला जाएगा ना चलिए ठीक है भीया हेलो फ्रेंड मैं सुरे दोचा स्वागर करता हूँ आपका अपने चैनल ब्लॉग है रोजा में दोस्तों आप से निवेदर नगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने यह है खरसूरा वाटर फॉल जीसके दूरी को जानते हैं यहां कैसे आना है इसको मैं आपको बता दूंगा वीडियो में और यहां पर गूगल मैप का लिंक आपको डिस्क्रिप्सान में मिल जाएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस्ताग्राम का भी लिंक हमारा आपको मिलेगा उसे फॉलो जरू करें इस्ताग्राम में हम खर्षूरा वाटरफॉल अंभिकापूर से इसकी दूरी 50 किलोमीटर के दूरी पर है और उड़ैपूर से इसकी दूरी 10 किलोमीटर के दूरी पर है आप उड़ैपूर से ठाना चौक से खर्षूरा के लिए रास्ता मिलेगा आपको मस्त पहारों की वाद आपको इस तरह के रास्ते मिलेंगे पूरे जंगल औपहारों के मद्ध का रास्ता काफ़ी अच्छा रास्ता भी है यहाने के लिए पहारों के मस्थ आपको रामगर की पहारी के दर्शन होंगे एक साइट से रामगर का पूरा पहाड़ है और खर्षूरा का एक फिरेन वाटर फॉल देखने को आपको मिलेगा कुछ आप किसी से पुछते हुए भी यहां पहुंच सकते हुदाइपूर से आएंगे कि खर्षूरा वाटर फॉल कहां है काफी अच्छा दिर से लग रहा है देखके पहाड़ों के मद्ध्य आप्रिया जारना कहा है खर्षूरा का किजा से रास्ता है नारा से उस पार्षू बाइक चला जाएगा ना चले ठीक है भी यहां जाड़ी चला जाएगा ना चलिए धन्यवाद के पास बाबा के पास चल बाबा के पास बताएंगे बाबा खर्षूरा का जड़ना यहीच में ना चला ठीक इन जह सत्वाहिनी जहरना में हम लोग पहुंच चुके हैं खर्षूरा उद्यपूर में यहां पिकनिक मनने का काफी अच्छा स्पॉर्ट है देख सकते हैं दूर-दूर से काफी लोग आए हैं हम लोग भी आए भी उधर भी पिकनिक मन रहा है चा पहारों के उपर का दिखें नीचे का कितना सुन्दा दिख रहा है प्राक्रिक का दिखें चटीजगर के जंगल काफी अच्छे लग रहे हैं चलिए नीचे का रास्ता खुछते हैं नीचे चलते हैं मतलब फुल ट्रैकिंग वाला महाल है वाई मित्ती के फिसलने का भी दर है अराम से चलेंगे जब आप नीचे उतरेंगे तो आपको बहुत इच्छा दिखने को मिलेगा ज़र्ने का जब पहार से नीचे जढ़ा नीचे पहार भी नहीं है अच्छे रास्ते हैं लेकिन बच्चों के साथ नीचे उतरने की कोशिस ना त पहारों के मद्धे पहारों से जहर कल कल करती हुई जहरने की आवाज और मनमोहक दिश्टे लोग नीचे भी पिकनिक मना ही रहे हैं बहुत ही अच्छा दिश्टे लग रहे हैं सांडाज दिश्टे भाई मतलब पूरि ठाकावत दूर हो गई इतने दूर आने में के बाद देख सकते हैं ठंधी के यहाँ काफी पिकनिक मनाने भी लोग आते हैं आसपास के गाहों वाले लोगों कि नजेरों से दूर यह जहरना अभी प्योंत खेलता लोग नहीं आप आते हैं अंभितापुर के और बारो मासी जहनना है बरसाथ के समय यहां काफी पानी भी गर्थ बहता है अब देख सकते हैं द्रिश्ट यहां का पिकनिक मनाने के लिए काफी अच्छा जगा भी है अब उपर भी पिकनिक मना सकते हैं और देखे पहारों में गुफें भी बने हुए हैं पहारों के ज़र्ने है इसे देख करना मन खुष हो जाता है पहारों के मध्ये जंगलों के मध्ये इस तरह के जर्में देख सकते हैं पहाड भी है लक्रियों की सुधा भी है अगर पिकनी पनाने लोग आए तो सभी चीज की यहां सुधा है पानी भी है बच्चों के खेलने के लिए भी है और देखिए कितना सुन्दार सांदार इतरे से लग रहा है के लिए कि दिल खुस हो जा रहा है ह Werk आने के बाद हमने सुचा था जब निकले थे तो क्या हूगा Google में तो बता रहा है कि त्थर्म आ है पर कि कि शत्वह कर कोई क्योंकि Google में थे पितनिक मनाने के लिए काफी प्लेसे भी हैं आप सभी को हम कही की चीज़ कहते हैं इस जगा पे आईए इंज्वाइ करिए पर किसी को नुकसान ना पहुंचाईए प्राक्तिक का जो ये दिल से इसे छिर्चानी ना करें आज़ दोस्तों आप भी इस बार ठंगी के समय पितनिक मनाने का फैमली के साथ भूंने का सोच रहे हैं तो यह जगा आपके पास अभी नए जगा है अम्भीकापूर से मात्र पचास किलोमिटर की डूरी पर उदैपुर उदैपूर से 10 किलो मितर, अम्भीकापूर से 40 किलो मितर दूर उदैपूर, उदैपूर से 10 किलो मितर की दूरी पर ये खरसूरा वाटरपॉल है, खरसूरा का घने जंगलों के मध्धे, और एक ही यार बताते हैं, यहां आने के लिए आपको फोर्विलर पुरा यहां तक हुए आएंगे, गाओं के ही मध्धे जर्ना है बोलाजाए, तो गाओं से खरसूरा का जो गाओं है, वहां से गाओं से 2 किलो मितर की दूरी पर ही जर्ना पड़ता है, पिकनिक मनाने के लिए बच्चों के साथ घूमने के लिए काफी अच्छा जगा है इस पार, नया जग करें इस जगा को काफी अच्छा जंगलों के मध्धे देख सकते हैं, बालू, रेट के साथ ये जगा कितना अच्छा लग रहा है देखके, जब दिल एक खुस हो जाएगा आप यहां आएंगे तो, ऐसे जगाओं पर भी आप घूमिए नए जगाओं को भी, लोगों को बत आना हैं और गंडा ना करें, सामने में खुब्सूरत सा जढ़ना, मन मोहक सद्वित, मैं वैसा करता हूं सवच्छता के निवाब देख सकते हैं, इतने अच्छे पिकनिक स्पॉर्ट पे लोग आ कर इस तरह गंडा करते हैं, सर आपकी बोटले, डारू की बोटलों को फेकत हैं, नुक्सान आपको ही होगा, आपके पैर में अगर काच गड़ेगा तो आपके आपके साथ ही जो भी यहां पिकनिक स्पॉर्ट में पिकनिक मनाने आएंगे, उनको भी नुक्सान हो सकता है, गंडीगी को यहां से ले जाईए, दूसरे जगा फेके जहां उसे फेकना हो इस तरह पिकनिक स्पॉर्ट में पत्थरों के बीच में काच बोटल, सीसी बोटल फोटना सही नहीं है, सीसी को गड़ गया, तो यहां इंज्वाइ करने आए हैं तो उनकी पूरी इंज्वाइमेंट खतम हो जाएगी, अपर से जहने को देखने के लिए बच्चों के साथ पना जाएं, नीचे जाके आनंद लें, वीडियो को अन्टक देखने के लिए आप सभी का धदनेवाद, चैनल को सस्क्राइब नहीं हैं तो सस्क्राइब कर दें